हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि भैया मुद्दा ही बड़ा कमाल का है, Smart Contracts. भैया कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में तो सुना, ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्या चीज होती है और इसको अपन जो ब्लॉकचेन है इसमें काहे पढ़ रहे हैं भैया? ये सभी जो आपके सवाल है इनका जवाब देने के लिए मैं आ गया हूं इस वीडियो में। भैया देखो यार, बड़ी ही सिंपल चीज है Smart Contracts, बहुत ही सिंपल, इतनी सिंपल है कि भैया मैं इसको सिर्फ दो शब्दों में आपको बता सकता हूं, सिर्फ दो शब्दों में, just two words are enough to tell you about this smart contract. देखो यार, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट ये इसमें भी दो ही वर्ड्स हैं <laughs> तो वो जो दो शब्द हैं, जो बड़े इंपॉर्टेंट शब्द हैं जो कि आपके स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के साथ जुड़े हुए हैं, ऐसा नहीं कि आपने उनके बारे में पहले कभी सुना नहीं है, सुना है। अपन जो कंप्यूटर इंजीनियर्स है भैया, कंप्यूटर साइंस में इंटरेस्टेड है, पढ़ रहे हैं, तो ये दो शब्दों से आपका आमना सामना तो जरूर हुआ होगा, और वो दो शब्द हैं if then. बात समझ में आ गई? If then मतलब यहां पे ये जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट हम लोग इसे बोल रहे हैं, यहां पे क्या होता है ना कि अगर एक सर्टन कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, एक कोई सर्टन कंडीशन, जैसे कि if a condition, if के बाद एक कंडीशन मेंशन्ड होगी लेट से, और अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो ऑटोमेटिकली, ऑटोमेटिकली एक पर्टिकुलर एक्शन जो यहाँ पे डिफाइन किया होगा वो एग्जीक्यूट होता है उसी वक्त, इमीडिएटली वो एक्शन जो है आपका ऑटोमेटेड वे में, ऑटोमेटेड, ऑटोमेटिक वे में एग्जीक्यूट होता है। इसे अपन बोलते हैं Smart Contracts, जो कि आपके ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में एग्जीक्यूट होता है। इसके कई सारे फायदे हैं, उनके बारे में एक एक करके मैं अभी बात करने वाला हूं। जैसे कि नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में पहले अपन बात करते हैं। नॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट्स में क्या होता है, एक पार्टी इधर रहती है, बराबर, एक पार्टी इधर है, दूसरी पार्टी इधर है, इनमें कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है, ये यहां से आएगा, ये यहां से आएगा, लेकिन बीच में कोई एक अथॉरिटी हो सकती है, लाइक this something, एक बीच में कोई अथॉरिटी होगी, एक कोई let's say we can say कुछ सेंट्रलाइज्ड प्रोसीजर, या फिर एक अपन कह सकते हैं इसको प्रॉपर वर्ड थर्ड पार्टी, सही बात है, एक थर्ड पार्टी यहाँ पे होती है, ओके। और फिर इसके थ्रू यहाँ पे जो भी कॉन्ट्रैक्ट है वो बनाया जाता है, वो एग्जीक्यूट किया जाता है, वो सारी चीजें जो है यहाँ पे हो रही होती है। बट Smart Contracts में ऐसा नहीं होता। Smart Contracts में इतना समय नहीं गवाया जाता, बड़ा ही फास्ट काम होता है, बड़ा ही स्पीडी काम होता है, बड़ा ही एफिशिएंट काम होता है। तो यहाँ पे भैया अपने को कोई थर्ड पार्टी की जरूरत ही नहीं है, there is no third authority, third party की यहाँ पे कोई जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे डायरेक्टली आपकी ये पार्टी और ये पार्टी दोनों मिलके पार्टी करेंगे। मतलब क्या कि यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें कोई भी थर्ड पार्टी यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं होगी। ये चीज आपको समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों अब यहाँ पे मैंने if then ये लिखा हुआ है, इससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग ही गया होगा कि भैया ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, जिसे अपन स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बोल रहे हैं, ये दरअसल अगर देखा जाए तो भैया एक सिंपल सा कोड है, एक सिंपल सा प्रोग्राम है which is on blockchain, which is on blockchain, which is executed on blockchain. ये समझना है आपको, एक सिंपल सा प्रोग्राम है। और जब कोई एक पर्टिकुलर कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है जो कि मेंशन्ड होगी ऑब्वियसली आपके उसी प्रोग्राम में, तो वो जो एक्शन परफॉर्म करना है वो भी मेंशन्ड होगा। उस एक्शन को ऑटोमेटेड वे में इमीडिएटली उसी वक्त, उसी क्षण, उसी पल एग्जीक्यूट करवा दिया जाता है। आपको बात समझ में आ रही है? अब यहाँ पे मैं आपके सामने कुछ एग्जांपल्स रखूंगा, ओके, जो कि आपके लिए ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का जो बेसिकली फंडा है ना, ये बहुत ही आसान करके रख देंगे। देखो यार, एक सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, हम्म, और इसको अपन सबने यूज किया हुआ है। एक मशीन नहीं होता क्या यार, देखो एक, एक मशीन होता है, okay, there is one machine जहां पे बहुत सारे आइटम्स होते हैं, खाने, खाने वाले आइटम्स होते हैं, बराबर है। तो ऐसे बहुत सारे फूड आइटम्स यहाँ पे होंगे, let's say food item A, food item B, फिर उसके बाद सी, डी और फिर उसके बाद you know E F, something like that. ऐसे बहुत सारी जो वैरायटी है वो उस मशीन के अंदर होती है जो हमें यहाँ पे डिस्प्ले में दिख रहा होता है, और उसके प्राइस भी यहाँ पे उसके साथ ही यहाँ पे मेंशन्ड होता है कि भैया अच्छा ये अगर चाहिए तो इसमें प्राइस कितना आपको पे करना पड़ेगा, ये आइटम चाहिए तो इसमें प्राइस कितना पे करना पड़ेगा। और यहाँ पे ना एक काउंटर होता है, लेट से एक काउंटर होता है, तो वहां पे अपन जो लेट से मुझे अगर एफ फूड आइटम चाहिए, एफ फूड आइटम चाहिए तो उसकी जो प्राइस मनी है वह वो मैं यहाँ पे एंटर कर दूंगा। I will just enter that much amount और मुझे जो है भैया ये फूड आइटम यहाँ से मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे हुआ क्या है कि यहाँ पे कोई भी आपको एज अ कोई सेल्स वाला यहाँ पे देखने को मिला है जो आपको सर्विस दे रहा है, सेल्स सर्विस दे रहा है, बीच में आपका ऑर्डर ले रहा है और फिर वहां से बैकएंड से वो ऑर्डर लेके आपको दे रहा है। ऐसा कोई मिडल मैन या फिर बीच में कोई थर्ड पार्टी ऐसा कुछ दिखा क्या यहाँ पे? नहीं, यहाँ डायरेक्टली आपने उस मशीन से कांटेक्ट किया, जो भी रिक्वायर्ड था वो दिया और जो चाहिए था वो लेके आप निकल गए। बात आपको समझ में आ रही है? तो यहाँ पे बीच में कोई नहीं था, there was no middle man in this, that is what you have to understand. और यही सिनारियो ठीक हम लोग यहाँ जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में अगर देखें तो उसी को अपन कहते हैं स्मार्ट, उसी को अपन क्या कहते हैं, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट। मतलब यहाँ पे भी क्या होता है, यहाँ पे भी बहुत सारे चेक्स होते हैं ना कि जो अमाउंट एंटर की है तो क्या वो अमाउंट आपके इस फूड आइटम के साथ मैच करती है, ऑब्वियसली वो चेक करेंगे। अगर वो मैच करती है, यानी कि कंडीशन हो गई ना ये भाई साहब, सिंपल लॉजिक, यहां पे वो कंडीशन हो गई। अगर वो कंडीशन ट्रू निकलती है कि अरे हाँ जितने पैसे यहाँ पे लिखे हुए हैं उतना ही पैसा भैया अपन ने जमा करवाया, अगर वो कंडीशन ट्रू निकलती है तो उसका आगे का एक्शन क्या होगा, भैया उसको खाना दो, just give him the food, give her the food, तो वो फूड आ जाएगा, तो ये एक्शन आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा, परफॉर्म हो जाएगा, खाना आपको मिल जाएगा, आप यहां से निकल सकते हो। तो दोस्तों एक और एग्जांपल के थ्रू अपन जो है इस स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के फंडे को जरा अच्छी तरह समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए यार मुझे ऑनलाइन शॉपिंग करनी है, यहां पे मैं खड़ा हूं, हम्म, मुझे ऑनलाइन शॉपिंग करनी है, तो अब क्या होगा भैया, मैं कहीं से तो लेट से कोई तो वेबसाइट होगी, some some X website would be there, let's say some X website is there, वहाँ मैं ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए गया, वहाँ पे मुझे कोई प्रोडक्ट बहुत ही बढ़िया लगा, पसंद आ गया, मैंने बोल दिया भैया ये मुझे चाहिए, होम डिलीवरी करके दे दो और मुझे जो है मेरा आइटम मिल जाएगा। लेकिन उसके लिए मुझे लेट से पेमेंट पहले करना है, मुझे पहले से ऑनलाइन पे करके रखना है, ठीक है। तो अब यहाँ बहुत सारा रिस्क आ जाता है, यहाँ पे बहुत सारा रिस्क आ जाता है कि क्या हम ट्रस्ट कर सकते हैं, क्या हम ट्रस्ट कर सकते हैं इस वेबसाइट पे, हम्म, कि हमने पैसा पहले पे कर दिया, लेकिन भाई साहब अगर यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट हम तक पहुंचा ही नहीं तो ये एक बहुत ही बड़ा फैक्टर हो गया ना। सही बात है कि नहीं, पैसा दे दिया पहले ही लेकिन प्रोडक्ट पहुंचा ही नहीं, That's what I am trying to say. तो यहाँ पे जो हम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट अगर अप्लाई करें तो सिचुएशन जो है वो हमारे पक्ष में हो जाएगी और हम पूरी तरीके से अभी इस, इस पर्टिकुलर सिस्टम पे, नेटवर्क पे ट्रस्ट कर पाएंगे। कैसे? बड़ा सिंपल सा फंडा है। यहाँ पे कंडीशन डाल देंगे तो वो कंडीशन जो है बड़ी सिंपल होगी। क्या होगी कि भाई साहब जो मैंने इस वेबसाइट में जो प्रोडक्ट देखा था, अच्छा लगा था, चूज किया था, सिलेक्ट किया था, जिसके लिए मैंने पे किया था ऑनलाइन मोड में, तो वो जब तक वो प्रोडक्ट, डिजायर्ड सिलेक्टेड प्रोडक्ट मुझ तक डिलीवर नहीं होता, होम डिलीवर नहीं होता, मुझ तक नहीं पहुंचता, तब तक जो मैंने ऑनलाइन पेमेंट किया था while buying that product on the website X, वो तब तक जो है उस वेबसाइट या जो ओनर है वहां तक वो पैसा नहीं जाना चाहिए। एक बार मुझे ये मिल गया, एक बार ये प्रोडक्ट मिल गया मुझे, so it will be a trigger to an event और to an action to give the और transfer the funds to the respective seller, to the respective seller. आपको बात समझ में आ रही है कि ये जो अभी एक्शन होगा, मतलब ये डिलीवर हो गया, the parcel has been successfully delivered to A, तो ये जो पर्टिकुलर अब यहां पे चीज हुई है, this is nothing but a trigger you can say. किस चीज के लिए? एक पर्टिकुलर एक्शन के लिए। कौन सा action? For sending the funds और the money to the seller. तब तक नहीं जाएगा, तब तक पैसा नहीं जाएगा जब तक ये कंडीशन ट्रू नहीं होती, तब तक वो एक्शन परफॉर्म नहीं होगा। तो आपको यहां पे अब इस पूरे नेटवर्क पे, सिस्टम पे ट्रस्ट अपने आप बिल्ड हो जाएगा कि भैया मेरा पैसा उस तक पहुंचने नहीं वाला जब तक प्रोडक्ट मेरे तक नहीं पहुंचता। तो I hope दोस्तों इस वीडियो के जरिए आपको भैया समझ में आ गया होगा ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्या चीज होती है, उसकी सारी डिटेलिंग दो एग्जांपल के साथ आप तक मैंने डिलीवर कर दी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। उससे भी ज्यादा जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.